हेलो स्टुडान्स आपन करन्ट इलेक्टिसिटी या चाप्टर चा न्यूमरिकल्स ची स्टड़ी करता हो आनी आच्चा वीडियो मदे आपन तीन न्यूमरिकल्स भुखेतला होता आच्चा वीडियो मदे आपन न्यूमरिकल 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 स्टड़ी करना रहो तरबगा नुम्रिकल नूम्बर फॉर काया है। तौ बैटरीज अफ सेवन होल्ट अधर्टीन होल्ट और इंटर्नल रिजिस्टंसेश वन ओहों अधर तौ ओहों रिस्पेक्टिवली आर कनेक्टेट इन पैरलल विट अर रिजिस्टंस अफ त्वेल ओहों find the current through each branch of the circuit and potential difference across 12 ohm रिजिस्टंस बगा काय दिलाए प्राबलेम मदे आने आपनला काय फाइंड कराई चाहे लगशे दिया काय मतला है प्राबलेम मदे तौ बैटरीज अफ सेवन होल्ट अधर्टीन होल्ट बैटरी जा है एक बैटरी ऐह सेवन होल्ट एक बैटरीए धर्टीन होल्ट त्यानानतर and internal resistance 1 ohm and 2 ohm respectively are connected in parallel with a resistance of 12 ohm बैटरी जा है त्यानासे internal resistance दिलाए गशेवन होल्टी बैटरीआ है तयाचा इंटर्नल रजिस्टंस 1 Ohm, एक 13 होल ची बैटरी आए, तैसा इंटर्नल रजिस्टंस 2 Ohm, है दोने ही बैटरी एका मेकाला प्यारलल आहे, मन्जेज ही एक बैटरी समझा, याचा internal resistance आहे आणि दुसरी बैटरी याचा एक internal resistance आहे आणि याच दोने ही बैटरी ला आनकी एक parallel आहे resistance याच किते है 12 ohm आहे 12 ohm मंझे जाचा अरत पहले बैटरी पहलै बैटरी ला 12 ohm चा पहलेल आहे दुसरे बैटरी ला सुद्धा 12 ohm चा रजिस्टन्स पैरलल है मंज़े याचेवन आपन असमरू शक्तो कि दोने ही बैटरी ला 12 ohm चा रजिस्टन्स पैरलल है clear? ओके तो दोने ही ज्या बैटरी जा है तैन चा इंटर्नल रजिस्टन्स दा दिला है तो find the current through each branch of the circuit आपनलला प्रत्यक ब्रैंच मदला current फाइन कराईचा है and potential difference across 12 ohm चा रजिस्टन्स मंज़े आपनलला प्रत्यक ब्रैंच मंज़े पहला बैटरी मज़न किती चा रजिस्टन्स आता है दुसरे बैटरी मज़न किती चा रजिस्टन्स आता है आपनलला प्रत्यक ब्रत्यक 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 ब्रत करूँ मुझे आपने ला सॉल कराई ला इजी जाई लिए तर काय मतला है कि लेट द करंट पासिंग थू द टू बैटरीज बी आएवन आएटू असरा आपन समझू कि दोन बैटरीज आए तर दोने बैटरी मुझे जाना ला करन कितिया है आएवन आने आएटू आए ओके त टेकंड बैटरीज गेओ आपन थर्टीन हउल ची हे दोने एकामेक पयारलला है अनि और दोने बैटरीज ला आनकी एक रेजिस्तन्स पयारलला है 12 ओहम चार ने इसरी लेउन 2010 भेल्स त्याचा रजिस्टन्स कितिया है 2 ohm बरबर है दोने बैटरी जेका में काला पैरलल आहेत आनि यानना एक रजिस्टन्स पैरलल आकोंता 12 ohm चा इत पर समझला ओके पहले जे 7 ohl ची बैटरी आए असा आपना दल कंसिडर करू कि पहले 7 ohl ची बैटरी मज़ुन I1 रजिस्टन्स जाता है स्वरी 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 I1 करन्स जाता है दुसरी जे बैटरी आहे 30 ohl ची त्याचा मदुन I2 करन्स जाता है बरबर है आनि है 2 नहीं करन्ट C.1 आले चान अंतर एका में कला मीठ होतात आनि मीठ जाला मंजे I1 प्लस I2 दो नहीं बनन कुटून जातील 12 ohl रजिस्टन्स मज़ुन जातील बरबर है तर आपले आला I1 रजिस्टन्स स्वरी स्वरी I1 करन्ट फाइन कराईचा है आपले आला I2 करन्ट फाइन कराईचा है आनि 12 ohl मज़ुन जानादा करन्ट मंजे कुन ता I1 प्लस I2 फाइन कराईचा है तर सिंपल आए I1 आनि I2 मिला ला ता I1 प्लस I2 इजिली मिले ओके त्यान अन्तर है 12 ohl च्या अक्रोस मदला आपले ला potential difference दा फाइन कराईचा है ठीक है तो तुम्हारा समझला असेल कि आपले ला करन्ट फाइन कराईचा है या मदला मज़े I1 या मदला करन्ट फाइन कराईचा है I2 या चा अर्त असा कि तुम्हाला voltage ला चा यूज का व्लागल का बैटरीज दिलिया है ओके तर लक्षी दिया आपनला to find मदला current through each branch मज़े I1, I2 आनि I1 प्लस I2 फाइन कराईचा है आनि potential difference मज़े भी फाइन कराईचा है चला आपन या प्राब्लेम मदला solve करू या प्राब्लेम मदला बगा apply KVL किर्चाफ्स voltage law to the loop A, E, F, B, A पहला लूप आपन खियो A, E, F, B, A A, E, F, B, A हाँ लूप घेतला आपन मनज़े आपन या लूप मदला A, E, F, B, A लक्षा ठेवा में हाँ लूप का बगा रगेता हो प्राब्लेम मदला सा मतला है कि 12 ohm ला ही बैटरी कसी आए प्यारलल आए मनज़े आपन ही जे कनेक्टिंग लिंक दिली आए ती ही याला कंसिरर करनार नाए कारण के पहला सरवाद अगदर गेऊ 7 होल्टला प्यारल नंतर गेनार आपन 13 होल्टला प्यारल कारण की 12 ohm रजिस्टंस हा common रजिस्टंस हा है दोने बैटरेज मदला क्लियर ना ओके तो मुर्ण आपन पहला जो लूप आए तो लूप घेऊ A, E, F, B, E हाँ लूप घेतला या लूप मदे जर बग घेतला तो आपना काई लूप घेतला आपन A, E हाँ घेतला A, E मदे रजिस्टंस दिस्टा है का ना, लूप घेतला आपना करन चाला I1 plus I2 12 Ώलोहम रजिस्टन्स मदून I1 plus I2 करन चाला तर या मदा मदे लुपची डायरेक्शन ने करन ची डायरेक्शन सेमसल्या मुरे जो पोटेंशियल डिफ्रेंशा है त्या पोटेंशियल डिफ्रेंशी साइन कोंती है ते मैनस potential difference sign काया थे minus मुना आपन यह मद असलिव शकतो कि minus potential difference काया होईल current into resistance potential difference काया होईल current into resistance resistance कीतिया है 12 into current काया है I1 plus I2 काया है I1 plus I2 बरबर है त्याना अंतर आपन F परंत पोचला F करूं कुट परंजानार मग B परंत कारनका आपला loop काया है A, E, F, B, A हालूप है आपन A पास उन E परंत परंजाना रजिस्टनस नहुता नंतर E पास उन F परंजाना गिला तर आपला resistance मिलाला त्यावरून आपन consider केला नंतर F पास उन कुट परंजाना B पर एपन F पास उन B परंजाना करंट आएका नाए करंट ना यह त्या नंतर आपन B पास उन कुट परंजानार E परंजाना मंजे या डाइरेक्शन ने गिला या डाइरेक्शन ने गिला तो या मदा मद एक इंटर्नल रेजिस्टनस है इंटर्नल रेजिस्टनस मदों जानारा करंग कोंता है आइवन बर लूप ची डाइरेक्शन आनी करंट ची डाइरेक्शन सेम होता है करनका अपन B कलून को ना खळे चालला E कले B कलून E कले जाता हो आनी करंट सुद्धा त्याच डाइरेक्शन ने जाता है मंजे लूप आनी करंट ची डाइरेक्शन सेम होता है आनि loop आनि current ची डाइरेक्शन जर सेम होता säil तो त्यान सा जो potential difference है तो potential difference जा समुर काय लागतो minus potential difference जा समुर काय लागतो minus बड़ potential difference कसा कारता अपन current into resistance resistance कीतिया है one ohm into current कीतिया है I1 तो one into I1 मन्ज़े काय होईल I1 one into I1 मन्ज़े काय होईल आयवन होईल, अरे होईल की नाई, 1 इंटो आयवन मुझे काई होईल, आयवन, त्यान अंतर आपन समोर जर गेला, तर या मदे बैटरीज बगा, बैटरी मदे कुटे जाता हो आपन, निगेटिव कड़ून, पॉजिटिव कड़े, लूप ची डायरेक्शन बगा न, पॉजिटिव कड़े जर जाता हो आपन, जाच्या खड़े जाता हो, तो साइन देतो आपन, मुझे कोना खड़ गेला आपन, पॉजिटिव कड़े, पॉजिटिव कड़े गेला मुझे, आजा साइन काई घेतला में, प्लस, आनि बैटरी किती होल्ट ची आए, 7 होल्ट, कि इक्वल टू कायस्ते 0 इक्वल टू कायस्ते 0 मंज़ेश therefore माइनस 12 इन ब्रैकेट i1 प्लस i2 लीला माइनस i1 इन्टू 1 माइनस i1 आनि माइनस कोड़ूं प्लस कड़ेगेला ता प्लस किती होल्टा है 7 होल्टा प्लस 7 इक्वल टू 0 तरह समझला का माइनस 1 इन्टू i1 i1 प्लस 7 इक्वल टू 0 तो therefore यहाँ प्लस 7 ला राइट आन साइड लागे होंजा प्लस 7 ला राइट आन साइड ला ने लातर काय रहली ते माइनस 12 इन्टू इन ब्रैकेट i1 प्लस i2 माइनस i1 आनि प्लस 7 राइट आन साइड ला गेला मुड़े माइनस 7 रहोईल की नहीं प्लस 7 राइट आन साइड ला गेला मुड़े माइनस 7 जाला बर इत प्रणत जाले जना अंदर बगा प्रतेक ठीकानी माइनस साइन आ है मगा आपन काय करतो minus 1 ने both side ला multiply के लिया ननतर minus minus plus 12 i1 plus i2 minus into minus plus i1 equal to minus minus plus 7 then 12 ने bracket ला multiply के ला 12 i1 plus 12 into i2 plus i1 equal to 7 12I1 plus 12I2 plus I1 equal to 7 मिलेल की नहीं So therefore, या मदे जर बगितला 12I1 अन्य हाँ इकड़ एक I1 आहे 12I1 plus I1 13I1 plus 12I2 equal to 7 So therefore, 12I1 plus 13I1 plus 12I2 equal to 7 हाँ पहला लूप आपन सौल के ला आनि पहला लूप पुन आपला equation number first मिलाला पहला लूप सौल के ला आनि पहला लूप पुन काई मिला equation number first मिलाला इत्प्रंद काई अड़सन और इत्प्रंद समदला की नहीं ओके त्यान अंतर सेकंड जो लूप आहे आपन सेकंड लूप पर किर्चाप्स होल्टेज लाओ यूज करना रहो सेकंड लूप काया है अपलाई किर्चाप्स होल्टेज लाओ टू दे लूप C E F D C लग्षे ठेवा आपन 12 ओम रजिस्टन चा अक्रास मदे सर्वर कैल्कुलेशन करता हो मुन आपला जो काई तूचा लूप आ है हा काया बनला ता C E F D C वर्चाल लूप आपन कंसिरर केला 12 ओम सोबद आता सेकंड लूप लाग मझे सेकंड होल बैटरी ला आपन कंसिरर करनार कोना सोबद 12 ओम रजिस्टन सोबद 12 ओम रजिस्टन सोबद सेकंड बैटरी ला यूजर केला आता आपला लूप काया बनला C sorry काया बनला C E F D आनी C काया बनला C E F D C काया लूप बनला पला C E F D C सरवात फर्स्ट सी कड़ून E कडे सी कड़ून E कडे केला तो रजिस्टन साय का नाई इतके होलटेज ला लागेल Potential Difference निगुशक टोका नाई नादर E पासून E F कडे E पासून कोना खडे गेला E F कडे E पासून E F कडे गेला चानंथर मला सांगा करण्ची डाइरेक्शन आनी लूप ची डाइरेक्शन कसी होता है सेम करंची डायरेक्शन आनि लूपची डायरेक्शन सेम आनि करंच आनि लूपची डायरेक्शन सेम सेल तो पोटेंचियल डिपरंस मेरे आपन काय लिए तो माइनस मुनन माइनस एल कुंता करंच जाता है I1 प्लस I2 कुंत कश्या मदुन जाता है 12 ohm रजिस्टनस मदुन मनुन 12 into in bracket i1 प्लस i2 यहिल एरे समझेता है ना आता लीला त्यापर करें आता जसा लीला त्यापर करें आपन लीला तर करंची डाइरेक्शन और लूपची डाइरेक्शन से मसल्या मुड़े साइन का यहिल माइनस 12 into in bracket i1 प्लस i2 नंतर आपन कुटे जाना आता f कलूँन d कले f कलूँन d कले किला ती त्या मदे सुधर रजिस्टनस आएका नाई नंतर d कलूँन c कले ता आता आपन स्वारी काया आला होता आपला माइनस 12 i1 प्लस i2 आला होता त्या नंतर आपन कुटे d कलूँन कोना कले चलला c कले d कलूँन c कले चलला तर जो काय d कलूँन c कले जाते विली लूप ची डाइरेक्शन आनी करन ची डाइरेक्शन कसी होता है सेम होता है लूप ची डाइरेक्शन आनी करन ची डाइरेक्शन रेजिस्टेंस टू आये तो करणे आये टू तो दू है टू इनुटू का लिए युल, आये टू नदने आपन सनगर neighboring एंब्राग भेटरिय एक है तो भैटरिय में आपन ़िए बैटरिय में आपन माइनस कल्ग भर भुदाने लिए प्लस कड़ा माइनस 2 इन्टो आई टू प्लस 13 काई वहला प्लस 13 इक्वल टू 0 काई मैं आला इक्वल टू 0 इत प्रंद सम्मझ लागा तरह आपला calculation काई होता है कि माइनस 12 इन्टो इन ड्रैकेट आई 1 प्लस आई टू माइनस 2 आई टू प्लस 13 इक्वल टू 0 आला देन आपन काई करना हाँ हाँ जो प्लस 13 आई याला राइट आई साइड लगे हों जो आनि यहाँ माइनस 12 ने ब्रैकेट ला मल्टिप्लाई करू सकतो करू सकतो माइनस 12 ने ब्रैकेट ला मल्टिप्लाई करा तो माइनस 12 इन्टो I1, माइनस इन्टो प्लस, माइनस 12 इन्टो I2, 12 I2, तो माइनस 12 I1, प्लस इन्टो माइनस 12 I2, माइनस 2 I2, आनि प्लस 13 राइटान साइड ला गिलाता काया होईल, माइनस 13, तो माइनस 12 I1, माइनस 12 I2, माइनस 2 I2, प्लस 13 राइटान साइड ला गिलाता काया दोने ही साइडला माइनस जी से तापन काय करू माइनस ने बोथ साइडला माइनस ने मल्टिप्लाई के ला तकाय यहील माइनस माइनस प्लस तो जी ते काय रहा हील 12 I1 माइनस माइनस प्लस 12 I2 माइनस माइनस प्लस 2 I2 is equal to minus minus का होईल plus तका होईल थे 13 होईल so therefore 12I1 तहां तर सिंगल है 12I1 plus 12I2 आने 2I2 I2 सेम है 12I2 plus 2I2 मंज़े किती होईल 14I2 is equal to का है मिडल आप ला 13 का है मिडल 13 मिडल की नहीं तर बगा समोर का है लिए उसक तो इत्रन समझ ला समझ लागा समोर का है लिए उसक तो लगशे दे या मुद नेक्स आपन बदला 12I1 माइनस ने मल्टिपलाई कि लागा आपन का है मिडला 12I1 plus 12I2 plus 2I2 is equal to 13 मिडला so therefore 12I1 12I2 plus 2I2 मंज़े 14I2 equal to 13 12I1 plus 14I2 is equal to का है मिडल 13 मिडल then 12I1 14I2 ला मिरा आट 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 पाई जया है आएंट मतैडिय कोटोटेश लगे टोटोटीफ सब्सक्राइइब सब्सक्रान आला के लगाँता है कि आएंवर्वामा सब्सक्राइब सब्सक्राइब ऊंच ौट इंहें नुट इंडियुयुनчеiles нар subtitles दर्चे नियुम्रीकल सॉल के ला त्यास टाइप चास सेम नियुम्रीकल आपन सॉल करता हो फक्त क्यालकुलेशन थोड़ा हार्ड है चेंज क्या होता है इतने सर्वगोष्टी प्रोसेस कसी आए सेम चाहे रहा है की नहीं ओके तर या मदे जर बग इतला था आएवन ची वैल 13I1 प्लस 12I2 इकल तो 7 का मतला पन 13I1 प्लस 12I2 इकल तो 7 तो देर्फोर आएवन ची वैलू किती आली आता तापन कार ला 13-14I2 इकल तो देर्फोर 13 इंट इन ब्रेकेट आएवन ची वैलू 13-14I2 डिवाइड बाइ 12 प्लस 12I2 इकल तो 7 तो देर्फोर आएवन ची वैलू आपन प्लस 12I2 इकल तो 7 तो देर्फोर आपन असक लिवशकतो 13 चै डिवाइड मजे 12 आए तो 13 डिवाइड बाइ 12 इन ब्रेकेट 13-14I2 प्लस 12I2 इकल तो 7 लिवशकतो तो आपन यहला असली ला 13 divided by 12 in bracket 13 minus 14 I2 divided by इंटु plus 12 I2 equal to 7 इत प्रंत समझला की नाई समझला इत प्रंत समझला मग अचान अंतर मला सांगा divide मदे 12 आए तो आपन 12 ने multiply करता पूर्ण equation ला अर यागोदर चाए प्राब्लेम है आपन केला न तो divide मदे 12 आए थले उले पूर्ण equation ला चाए ट्वेलने multiply करूंगी है चा अने पूर्ण equation ला अपन 12 ने multiply करे ला तर मला सांगा याचा multiply मदे 12 याचा सुद्धम multiply मदे का है ल? 12 आने याचा सुद्धम multiply मदे का हैल? 12 तहट 12 और 12 तर 12 त तह कैंसल ले? 12 and 12 cancel दो दो इते काई उरेल 13 फक्त 13 उरेल और ब्रैकेट में देखाया है 13-14 I2 प्लस 12 into 12 इते 12 आहे 12 into 12 किती होते 144 I2 144 काई होते I2 equal to 12 into 7 किती होते 84 12 into 7 किती होते 84 So therefore आपला काई में दो 13 in bracket 13-14 I2 bracket close प्लस 12 into 12 144 I2 equal to 7 into 12 84 Well मगया 13 ने है 13 ला मल्टिप्लाइ कर आलत किती है 169 होते 13 into 13 169 minus 13 into 14 कर आलत मल्टिप्लिकेशन कर आलत तो होते 184 into I2 13 into 14 करूं बगा 13 into 14 ता मल्टिप्लाइ कर आलत तो होते 184 into I2 प्लस 144 I2 आने equal to काई है 84 अरे समझादा है मन्जे आपन काई केला या मदेजर बगाल था 12 ने मल्टिप्लाइ कर आलत तो होते 12 and 12 कैंसल काई उरला 13 13 ने ब्राकेट ला मल्टिप्लाइ कर आलत तो 13 into 13 169 minus 13 into 14 182 into I2 प्लस 12 ने मल्टिप्लाइ कर आलत तो 12 into 12 144 into I2 is equal to 12 ने मल्टिप्लाइ कर आलत तो 12 into 7 84 12 into 7 84 इत प्रंद समझला अरे इत प्रंद समझला का ओके या ना नंतर जर्बग इतला आपन सामर साल के ला तो मल्टा सांगा या मदा मदे आपन जे constant term माई ते constant कर गें जो मझे जे 169 आए तेरा आपन राइट एंसाइड लागे हों जो 169 ला आपन राइट एंसाइड लाजर ने ला तो मल्टा सांगा 169 ला राइट एंसाइड लागे होंगे ला तुम्ही तो right and side ला काई आ है, 84 आल्रेडी आ है, 169 right and side ला गेला मुझे plus चा काई होईल, minus 169 right and side ला गेला मुझे plus चा काई होईल, minus होईल, मुझे 84 minus 169 चला आन्नी या चा मदे बगाल, तो minus 182 plus 144 I2, minus 182 I2 plus 144 I2 तो minus into plus minus, तो 182 minus 144, 38, 182 minus 144 किती होते, 38 बट आपन bigger number sign दे, तो मुझे आपन bigger number sign काई जला, minus तो bigger number sign minus, 182 minus 144 मुझे 38, दोगान मुझे कामन कोना है, I2 is equal to 169 आपन right hand side ला नेला मुझे 84 minus 169 then right hand side ला देला 84 minus 169 जरकर, आल तो 84 साइन काया है, समोर काई सना है, मुझे plus plus into minus, again minus, 169 minus काय कराल तुमी 84, तो किती होते, 85 बट मला सांगा, 169 ची साइन काया है, minus, मुझे bigger number sign काय जली, minus तो इते काया है, minus 85, काया है, minus 85, आनी left hand side ला बगाल ता I2 चा multiply मदे कीती होता, minus 38, right hand side ला गिला नंतर काय होल तो multiply मदे जले मुझे, right hand side ला जले मुझे, divide मदे, मुझे minus 38 चा right hand side ला मुझे काय जला, divide मदे गेला, तो तुम्हाला काय मिलेल, minus 85 divided by minus 38 I2 इकोल टो आप्लाला मिलाला, minus 85 divided by minus 38, minus minus, काय होईल, cancel I2 इकोल टो काय मिलेल, 85 divided by 38, काय मिलेल, 85 divided by 38, करंट असले मुझे, ampere current असले मुझे काय हो, ampere, तो I2 ची value मिलेला, 85 divided by 38, ampere, काय मिलेली, 85 divided by 38, ampere मिलेली अरे समझला, रही लक्षिया, थोड़ा calculation जास्तस मोटा है, मोटा हाट, थोड़ा हाट calculation हाट आए, पन तुम्हाला minus plus बरबर एते, मला माहितिया है तो I minus plus एते मन्जे असारत मला calculation करता है, तो बाकित प्रोसेस तर से मसा है, और easy process है चला, I2 ची value निगाले, तर ही I2 ची value आपन equation number 2 मदे put करू equation number 2 मदे put केला, तो equation number 2 मदे I2 ची value put केला आपन, तो I1 काया है तो I1 equal to होता 13 minus 14 I2, बरबर है, I1 is equal to apply equation number 2 होता 13 minus 14 I2 13 minus 14 I2, divide मदे किती होता 12, divide मदे काया होता 12 so therefore I1 equal to 13 as it is minus 14 in bracket I2 ची value 85 divided by 38, समझला 13 minus 14 into I2 ची value किती 85 divided by 38, आणि divide मदे किती 12, divide मदे किती L, 12 L, L की नहीं so therefore आपन यह अगोदर केला होता, कि numerator मदे दोन टर्म आई, दोन टर्म चा मदा मदे minus 0, असेल तो दोगान ना ही denominator आपन काय करतो, separate करतो दोगान ना ही denominator separate जर केला, तो 13 चा डिवाइड मदे 12, तो 13 divided by 12 minus 14 चा डिवाइड मदे 12 into 85 divided by 38, दोगान ना अपन डिवाइड बाइड सेपरेट केला ना, तो 13 divided by 12 minus 14 divided by 12 into 85 divided by 13 का कही एकस टर्मा है, multiply मदे आए मदे, सिंगल टर्मा है, clear, okay then 13 divided by 12 minus 14 divided by 12 चा यहल, तो दोगान ना 2 चा डिवाइड होते, दोगान ना का होते, 2 चा डिवाइड, 27 चा 14 divided by 26 चा 12, तो 7 divided by 6 तो 7 divided by 6 into 85 divided by 38, 12 divided by 13 minus 7 divided by 6 into 85 divided by 38, so therefore 13 divided by 12 minus तर्टीन डिवाइट बैर 12 माइनस 7 into 85 कराल ततों होते 595 मल्टिप्लाइ करूं बगाल तुम्हें 7 into 85 कराल किती होते एक मिनित ते बड़ब्र 7 into 85 कराल तका होईल 595 6 into 38 कराल नुम्रेटर नुम्रेटर ची मल्टिप्लिकेशन होते denominator denominator ची multiplication होते मनुल 7 divided by 6 into 85 divided by 38 हुईल यांचा जो multiply कराथ 7 into 85 595 और 6 into 38 228 7 into 85 595 6 into 38 228 होतो करूंबगाल देन है दोगान अजर solve करतो मतला आपन ते है दोगान मदे बगाल दोगान मदे मोठी नंबर कुनती 228 तर तुमचा 228 का हुईल? LCM 228 काई हुएल LCM होईल तुम्हाला LCM मधे किदी है 228 LCM मधे 228 है 228 ला आपन 12 ने divide करतो 228 ला काई करतो 12 ने divide 228 ला 12 ने जर divide जर खिला आपन तर तुम्हाला मिलेल 23 228 आपन काई खिला LCM खिला 228 LCM 228 LCM घेतला जा 228 ला कितीने दिवाइट कराईचा मतलू मी 12 नी 228 ला 12 ने दिवाइट कराल जा तुम्हाला मिलेल 19 किती मिलेल 19 त्या 19 ने हा नुमरेटर जा 13 ला कराईचा मल्टिपलाई 19 ने 13 ला मल्टिपलाई के ला त 13 मल्टिपलाईट बाई 19 मैदेल 13 multiplied by 19 then sine minus 228 ला 228 ने divided केला तो 1 उरुती 228 ला 228 ने divided केला वन 1 ने ते जहा intertwined 1 that नुमरेटर ला multiply केला तो 595 तोस मैदेल ना मंजे 228 ला 12 ने divide केला तो 19 19 ला ते जहा νुमरेटर ला तो नुमारेटर ला तो trade 13 19 मंजे 13 इंटू काय होईल? 19 देन साहें माइनस 228 ला 228 ने डिवाइड केला ता काय होईल? 1 1 ने ते चाह नुम्रेटर ला मल्टिप्लाई केला 595 इंटू 1 मंजे काय मिलेल? 595 मिलेल मिलेल तरह आप्ताला मिलेल याटा इतने 13 इंटू 19 माइनस 595 डिवाइड बाइ 228 मं 13 इंटू 19 ला मल्टिप्लाई केला ता मिलेल तू मल्टिप्लाई केला तर किती मिलेल? 247 माइनस 595 आहेज आनि दिनोमेटर मेंदे काया है? 228 clear? So then 247 माइनस 595 जरक करा तू माला मिलेल माइनस 384 किती मिलेल ते है? माइनस 384 डिवाइड बाइ 228 किती मिलेल? डिवाइड बाइ 228 So therefore नुमेरेटर ला आनि दिनोमेटर ला 4 ने जर दिवाइड जर केला मुझे 384 आनि 2828 ला किती ने दिवाइड केला? 4 ने दिवाइड जर केला तू माला मिलेल माइनस आतर माइनस 384 डिवाइड बाइ 4 मनजे 96 384 डिवाइड बाइ 4 मनजे 96 डिवाइड बाइ 228 डिवाइड बाइ 4 मनजे 57 तर माइनस 384 डिवाइड बाइ 4 केला तर 96 आनि 228 डिवाइड बाइ 4 केला काई मिलेल? 57 तर 96 डिवाइड बाइ 57 तो 96 आनि 57 57 डिवाइड बाइड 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 जातो minus 32 divided by 19 I2 ची value किती मिलाली होती 85 divided by 38 किती मिलाली होती 85 divided by 38 So therefore आपला total करन I1 fine आपला fine काय कराई चो I1 आपला fine कराई चो I2 आपन I2 सुद्धा fine केला आता आपला काय fine करना गेल जो 12 ohm resistance है त्याचे मुदन जाना राट total current fine कराऊला गेल आपला total current किती जाईल I1 प्लस I2 जाईल I1 प्लस I2 जाईल ता I1 ची value minus 32 divided by 19 plus I2 ची value 85 divided by 38 85 divided by 38 So therefore दोगान मजे जर बगाल दोगान मजे 38 मोटा है त्यानंतर 38 ला 19 चाट डिवाइड होती मन येल्सीम काय बनेल 38 येल्सीम काय बनेल 38 आणि ह्या 38 ला 19 ने जर डिवाइड जर के ला ता किती होईल 2 त्या 2 ने minus 32 ला multiply कराल ता किती होईल 64 अटे समस्ते ना येल्सीम 38 ह्या 38 ला किती ने डिवाइड कराल फर्स्ट कोना है 19 38 डिवाइड बाइ 19 मन जे 2 त्या 2 ने त्या ने जर डिवाइड जर के ला तर 1 उरतो 38 ला त्या डिवाइड जर के ला तर काय उरतो तं माइनस दो प्लस 85 माइनस इंटो प्लस आप ला माइ तै काय होते? माइनस दो प्लस दो प्लस समस्ते तो 85 म्मочему 64 मैनस कराल तो 21 85 म्मref दो ला मैनस कराल तो किती है तो 21 पर बिगर नमबर साहिन कोना च्या है 85 ते काईल प्लस डिवाइड बाई 38 तो 21 डिवाइड बाई 38 एमपीर निगेल कुनता टोटल करण जो 12 ओम रजिस्टन्स मजून जाता है मन्जे ची आचार टोटल करण कुनता होता I1 प्लस I2 तो किती मिलाला आपलाला 21 डिवाइड बाई 38 एमपीर तो किती मिलाला 21 डिवाइड बाई 38 एमपीर रह लक्षाथ क्लियर त्यानांतर आपला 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 अनि V equal to IR जर हो ते तो मला संगार 12 ohm मदून resistance किती जातो? 12 ohm मदून जनाला resistance मंज़े I1 प्लस I2 आतर स्फाइन केला जो किती आहे? 21 divided by 38 किती आहे? 21 divided by 38 into capital R मंज़े resistance value किती? 12 ohm किती? 12 ohm 21 divided by 38 into 12 so therefore 21 divided by 38 into 12 जर आहे? तो 38 आनि 12 आ टूचा डिवाइड होते है? है आपनल माहिता है? 38 आनि 12 आ टूचा डिवाइड हो सकते मून 38 आपन 2 ने जर डिवाइड किती लाजा 19 आनि 12 आपन 2 ने डिवाइड किती लाजा 6 clear? 21 divided by 38 into 12 तो 21 divided by 38 आतला टूचा डिवाइड किती लाजा 19 आनि 12 आ टूचा डिवाइड किती लाजा 6 तो 12 आपन डिवाइडा चाओ डिवाइड किती लाजा डिवाइड किती लाजा 6 सुद्धा फाइन केला, जो किती आला, 126 divided by 19, hold, किती आला, 126 divided by 19, hold, clear, खुब मोठा न्युम्बरीकल सोता, एचे मादे क्याल्कुलेशन खुब मोठा होते है, त्यान चे महादा मदला, कंसेप खुब छोता होता होता, पर खाल्कुलेशन खुब मोठा होता शला, दुम्हाला नियूम्बरिकल सुता काई चला खुरूप मोटा चला 클lear, राई लक्स्एादí तर अशान नियूम्बरिकला है एवला मोठा नियूम्बरिकल एफ नर नाए वुआ और ज़रीक में तुम्हाला एवला मोठा कालक्रूरसमे विचार नाहाए i1 किवा i2 प्रेंटे विचारल येंड होईल नियुम्बरिकल्स इत प्रेंटे समझला का किवा है याच नियुम्बरिकल मदे i1 आने i2 ची वैलू देईल आने तुमल डायरेक पोटेंशेल डिफ्रेंस विचारल तो इजीली काड़ू सकता तुम्ही i1 प्लस i2 काड़ू आने त्यानंदर काई देआल पोटेंशेल डिफ्रेंस काड़ू काड़ता येल येल लक्षात तो आएक मोठा नियुम्बरिकल होता इजी नियुम्बरिकल होता तुम्ही फक्त क्याल्कुलेशन दा थोड़ा लक्षे देआल क्लियर त्यानंदर किर्चाफ सलाज सी रिलेटेट एक छोटा सा नियुम्बरिकल खेऊ एक मोठा नियुम्बरिकल जला ता पने काई खेऊ छोटा सा नियुम्बरिकल तुम्हाला क्वेशन जेवड़ा मोठा जीर सता है एंसर तेवड़ा सलाहन आए लक्षिदा काई कोश्चन है A set of three coils having resistances 10 ohm, 12 ohm and 15 ohm are connected in parallel मंज़े काई मतला है एक 3 coil सेट है तीन ही कोईल चे resistance है ते तीन resistance दिला है 10 ohm, 12 ohm आने 15 ohm ते तीन ही resistance एका में कला parallel है ते तीन ही resistance एका में कला parallel है बरबर है ओके तर डाइगराम में तुम्हाला मैं कोश्चन सोब बतस तुम्हाला डाइगराम पन समझावन सांग्पर में तुम्हाला लव करो ही लिए जी जाए लिए तर आप में तीन resistance घेतला एक पुआ एकाला मतला R1 धीस कंबिनेशन इज कनेक्टेट इन सीरीज विद सीरीज कंबिनेशन आप थ्री कोईल्स आप दे सेम रेजिस्टन्स लक्षा ठेवा हाँ समझाला थोड़ा अरचन जातो जो सेंटेंस आए हाँ सेंटेंस थोड़ा सा तुम्हाला ट्विल्ट केला है ट्याप मोड़े तुम्हाला थोड़ा अलचन जाएल काई मतला है पैरलल केंबिनेशन बनला तीन राजिस्टन्स चा तो जो पैरलल कंबिनेशन आए धीस कंबिनेशन में कुनता हाँ हाँ पैरलल जो कंबिनेशन आए हाँ पैरलल कंबिनेशन हाँ जो parallel combination आए हाँ parallel combination दुसरे तीन कोईल सोबत series मदे आए एका खाली एक मझे parallel एका लाइन मझे series तो तीन कोईल जानचे resistance R4, R5 यो R6 कंसिरर के ला तीन ही resistance सोबत तो जो पूर्ण combination आए हाँ combination series मझे आए मग मला सांगा आनित्या मझे असा मतला है of the same resistances मझे जे resistances तुमचे parallel आए त्यांचे parallel combination त्याचे resistance येवड़ा तीन कोईल स्ट्या सीरीज मदे है मुन आपन R4 ची वैलू 10 ओहम, R5 ची वैलू 15 ओहम आनि R6 ची वैलू 15 ओहम असली तो clear? I hope कि डाइगराम पूर्ण समझ लिए असल calculate the total resistance तरहाँ जो काई पूर्ण कांबिनेशन है इत पासुन इत पुरंत जो काई कांबिनेशन है या combination चा टोटल रजिस्तन्स आप तला फाइन कराईचा है and current through the circuit आनि या complete circuit मतला current फाइन कराईचा है जा current ची बैटरी जर इफ बैटरी आप यह में 4.1 होल्ट is used for drawing current आनि हाँ जो कांबिनेशन है या combination लेक 4.1 होल ची बैटरी लाव लिया है आनि या चा मदा मदा तुम्हाला current काई find कराईचा है find कराईचा है आए समझला numericals काई आ है पगामी एक दासां गताओ तीन रजिस्तन्स आप त्यला आपन R1, R2, R3 मदला जान ची बैटरी बैटरी आए 10 ओहम 12 ओहम आनि 15 ओहम ये तीन रजिस्तन्स कसा यत मतला है parallel हाजो parallel combination आए हाँ parallel combination दूसरे आद तीन रजिस्तन्स सोबत शीरीज मद दिया है जान ची बैलो है R4, R5, R6 R4 ची बैलो 10 ओहम मज़े same resistance मतला है था R4 ची बैलो 10 ओहम, R5 ची बैलो 12 ओहम, R6 ची बैलो 15 ओहम आनि हाँ टोटल कॉंबिनेशन है याँ टोटल कॉंबिनेशन मदला आपला टोटल रजिस्टन्स फाइन कराईचा है साही रजिस्टन्स मदला एक रजिस्टन्स त्या रजिस्टन्स आपन मनतो एक्विवेलेंट रजिस्टन्स कुम्ता resistance बन तो एक्विवालंस । टोटल रजिस्टंस मैं जए इक्विवालंस रजिस्टंस तो find कराईचा है आनि त्या एक्विवालंस रजिस्टंस चीज़ बेस वर तुम्हाला है सर की त्मदला टोटल करन्ड फाईचा है कि वहा जे वहा तुम्छा फोल्टेज हाँ 4.1 होल्ट असेल, किते हैं सेल, होल्टेज हाँ 4.1 होल्ट असेल, समझला, समझला कहा, खुब इजी प्राब्लेम आए, फक्त चंसेप लगशी देया, क्लियर, ओके, तुम्हारा टोटल रजिस्टंस मज़े एक्विवेलन रजिस्टंस फाइन कराए जाए, आरेक्विवेलन आने करण स्रू सरकीट मज़े आइफाइन कराए जाए, बरबर, चला, सोलूशन लगशी देया, आपले लाम आई तिया है, आरवन ची वहलू 10, आर्टू ची वहलू 12, आर्थी ची वहलू 15, जरका समझा, तीन रजिस्टंस पैरलल कॉम्बिनेशन मदे अस पैरलल कॉम्बिनेशन असतो, त्या वेडी, त्यांचा जो ट्या पैरलल कॉम्बिनेशन चा रजिस्टंस, फक्त पैरलल कॉम्बिनेशन चा रजिस्टंस, आर्वन, आर्टू, आनी आर्थी, याँचा टोटल रजिस्टंस, हाँ, पूर्ण रजिस्टंस, त्याला मुनों मतला टोटल शीरीज कंबिनेशन पकड़ा का? नई, अजो रजिस्टनस है यहाँ टोटल रजिस्टनस ला R' लिए बरा प्यारलाल कंबिनेशन असिल तई आचा रिप्रेजेंट कस रखेले जाते तो 1 डिवाइड बाइ R' इस इकवल टू लक्षा ठेवा बरबर 1 divided by R' is equal to 1 by R1 पहिला रेजिस्टंस 1 by R2 दूसरा रेजिस्टंस 1 by R3 तिसरा रेजिस्टंस समझला अन्य समझला parallel combination मदे बरबर लक्षे दे parallel combination मदे current different voltage same असतो सरल सरल current different voltage same कशा मदे parallel combination मदे parallel combination दे current different voltage same in the form of resistance लिया जाज रसेल 1 by R' मजे total resistance अमदला is equal to 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 जयोड तुम्च जयोड रेजिस्टंस लावलासल त्यांचा रेशियो आन्याची addition 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 so therefore 1 by R1 ची वैलू 10 plus 1 by R2 ची वैलू 12 plus 1 by R3 ची वैलू 15 1 by R1 ची वैलू 10 plus 1 by R2 ची वैलू 12 plus 1 by R3 ची वैलू 15 तो 1 by 10 plus 1 by 12 plus 1 by 15 middle middle त्यांची जर आदिशन जर केला तो त्यांची आदिशन करते वड़ी LCM काड़ने आवश्यक है असा नंबर बगा के त्या नंबर ला 3 नंबर ने डिवाइड होईली आने असा नंबर है 60 60 ला 10 ने डिवाइड होते 60 ला 12 ने डिवाइड होते 60 ला 15 ने सुद्धा डिवाइड होते मनुन एची LCM काड़ने खेतला आपन 60 LCM जर 60 खेतला तो मला सांगा डिवाइड मदे मी 60 ली नर LCM 60 असला मुडे ह्या 60 ला पहला 10 ने डिवाइड करा कित यह इल 60 डिवाइड बाइड बाइड टेन 6 त्या 6 ने तेचा वर्चा नंबर ला मल्टिप्लाइड करा 6 इंटू 1 6 समझला 60 डिवाइड बाइड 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 टेन 6 6 इंटू 1 6 प्लस 60 ला 12 ने डिवाइट करा 60 दिवाइट बाइ 12 5 5 ने जचा नुम्रेट वर्चन नेमबर ला नुम्रेट ला मुल्टिप्लाई के ला 1 ला 5 इंटु 1 5 60 दिवाइट बाइ 10 6 6 इंटु 1 6 60 दिवाइट बाइ 12 5 5 इंटु 1 5 60 दिवाइट बाइ 15 किती 4 60 divided by 15 4 4 into वर्चा numerator 1 1 ला multiply कराल 4 into 1 4 6 plus 5 plus 4 6 plus 5 plus 4 15 15 divided by 60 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 4 times 1 by r dash equal to 15 1 चा 15 divided by 15 4 चा 60 1 by r dash equal to 1 by 4 1 by r dash equal to 1 by 4 तो याम दे लग्षे दिया 1 by r dash equal to 1 by 4 हा r dash वर जायल ता forever जातो अपन इन्वर्स के ला 1 by r dash चा इन्वर्स r dash 1 by 4 चा इन्वर्स 4 1 by r dash चा इन्वर्स 1 by r dash चा इन्वर्स r dash तो r dash is equal to काई मिलेल 4 o home r dash equal to काई मिला 4 o home मन्जे हाजो प्यार्लल कॉम्बिनेशन आहे हाँ प्यार्लल कॉम्बिनेशन ची वहलू किती 4 o home किती 4 o home आता प्यार्लल कम्बिनेशन ची भालू 4 Ohm आहे मनजी आचा अर्त हाजो यवडा पोर्शन ज़ला हाँ 4 Ohm ज़ला आणि आपन मतला हो दा कि हाजो पूर्ण प्यार्लल कम्बिनेशन है हाँ ती नही रजिस्टन्स ला सिरीज मनदे आए आनि लग्षय देवा जेवा रजिस्टन्स सिरीज मनदे आसता ते वा जैंची डायरेक अधिशन होते प्यार्लल मने असल तर रेश्यों ची अधिशन, सिरीज मने असल तर डायरेक अधिशन तहाँ जो काई box काड़ला में हा box है ती नई resistance ला parallel मद्या है तर हाँ जो काई आपन total resistance याचा मदला काड़ना रहाओ तेला लेला होता आपन equivalent resistance तो R equivalent equal to हाँ जो bracket डबा काड़ला में हा डबाचा resistance आताच काड़ला 4 प्लस यहला series मन्दे कोण R4 जाची वहलू किती 10 प्लस तेला series मन्दे कोण तेला series मन्दे कोण R5 जाची वहलू किती 12 प्लस तेला series मन्दे कोण R6 जाची वहलू किती 15 क्लियर R equivalent equal to हाँ box जी वहलू 4 प्लस R4 जी वहलू 10 प्लस R5 जी वहलू 12 प्लस R6 जी जी वहलू 15 यांची आडिशन करा यांची आडिशन केला तर आपन किती मिलेल 15 प्लस 12 27 27 प्लस 10 37 37 प्लस 4 41 ओहोम तर आपनला equivalent resistance किती मिलेल 41 ओहोम तर नाउ R-, R-4, R-5, R-6 R-1 सीडिश देन R-Equivalent मजे सर्वांची आडिशन नंतर आपन याच्या मदे काई केला प्रतेकाची वहलू पूट केला प्रतेकाची वहलू पूट केला अपनला equivalent resistance मिलाला किती मिलाला 41 ओहोम R-Equivalent किती मिलाला 41 ओहोम 41 ओहोम अपनला equivalent resistance काड़ाई चा होता मग मला सांगा हाजो का equivalent resistance 40 ओहोम निगाला त्याच्या अक्रोस मदे एक बैटरी लावली होती किती 4.1 होल जी 4.1 होल ची बैटरी लावली होती resistance 41 ओहोम अपनला काई फाइन कराई चाई टोटल करंट according to ohms ला V is equal to IR पन्याच्या मदा मदे काई लावली होती है बैटरी लावली होती हो EMF मनजे V चाट इकाने में काई लिए उसकतो E E equal to IR I मनजे जानारा total current आनि R मनजे कुनता total resistance जाला आपन काई मतला equivalent resistance काई मतला equivalent resistance मनजे total resistance I into R equivalent so therefore I ची value किती हा R equivalent इकले होनिया R equivalent left hand side ला जार आनला तर E divided by R equivalent I equal to काई मिलेल E divided by R equivalent E is equal to E ची value problem मनदे लिचाए किती 4.1 divide by R equivalent किती आला 41 बरबर है तब मला सांगा 4.1 ला 41 चाँ divide हो शकते का नाई 4.1 ला 41 चाँ divide हो शकत नाई मुना आपन इहाँ divide मद लिचे तर्माइ तर्माइ 4.1 करू मंग तर्माइ 4.1 के ला तक कसा करता है लक्षिदा मी तुम्हाला कैलकुलेशन सांगाता है 4.1 नूम्रेटर मदे आए divide मदे 41 है जा 41 ला लीला मी 4.1 तकाई होई 12.1 लेट जाइँछे टार अचाइबर छीप के ला अभी तंचाइबर फ्लस वन ч वन टारि तंचा पाइबर फ्लस वन लेट एंचे तर्माइँजाखावन ठार अचाइबर फ्लस वन 12.2 1 करू च्शिआयो पाइटर फोर्ती वन होता sugar अर्थ seventटाइ ठीका नी होता तेला लेट्ट अनसअलला एक परेशीफ केला धा 4.1 जाला मंझे 4.1 इंट टैंचा पाउर पलस न होईल लेट्ट है रेप्त टैंचा पाउर पलस वन ये तो 4.1 एक पाउर पीफ पलस न कैना न फिट्र पेज़ केला दल दल लेट्शेफ beside 1 ऐक पलाइजा सऩ तहाँ 0.1 ओंपियर अर्य समझ लाखा 1 ला 10 ने 10 पावर माइनस 1 ने मल्टिप्लाई करने मनदी चाइचा आपता 10 पावर माइनस 1 अपलाई करने 10 पावर माइनस 1 अपलाई के ला मझे आचकाई जाला 0.1 ampere हाविल तुम्चा टोटल करन तर जो काई सरकीट मदला टोटल रेजिस्टन्स किती 41 ampere और टोटल करन किती 0.1 ampere किती 0.1 ampere समझला I hope कि हाँ जो numerical हाँ समझला आसेल आनि हाँ important numerical है आनि हाँ तुम्हाला येतो तो इते या ठीकानी किर्चोफ शला च न्यूम्ब्रिकल्स एन्ड हो था या नंतर तुम्हाला चालो होतील Wheatstone Bridge Network оставだ with stone bridge network नेत्वर्प्सकुम्हा ब्या बालैंस कंडिशन बगुन ठीवाईची with stone bridge network आ नि मिटर ब्री arrive या दोगान ची balance condition के यह numerical हापन कस साल करते तुम्हाला बगुंठेवाई जायत आपन उद्याला मुझे स्वारी या जा नंतर चा वीडियो मदे विट्स्टोन ब्रिच आनी मिटर ब्रिच नुम्रिकल्स घेना रहो ठीका है तो या वीडियो मदे आपन इत प्रंत च या नंतर तो कई पोर्शन आपन तो नेक वीडियो मदेयो थैंक य।